मैंने एक पहले वीडियो में समझाया था कि इलेक्ट्रॉनिक्स की एक सरल परिभाषा है जब एक सर्किट दूसरे सर्किट को कंट्रोल करता है। इलेक्ट्रॉनिक्स में इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए हम सेंसर्स का यूज़ करते हैं। जैसे हमारे पास ये फ्लेक्स सेंसर है और ये सेंसर एक ऐसे मटेरियल का बना है कि जब हम इसको मोड़ते हैं तो इसका रेजिस्टेंस बदलता है। तो जब मोड़ने से रेजिस्टेंस बदलता है तो जो इसकी आउटपुट वोल्टेज है वो भी बदलती है। और ये जो बदलती वोल्टेज का जो सिग्नल है, हम उसको रीड करके हम कुछ और चीज़ इससे कंट्रोल कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम एक रोबोटिक आर्म बनाना चाहें तो हम ऐसे पाँच फ्लेक्स सेंसर्स एक ग्लव में लगा सकते हैं और जब हम अपनी उंगली मोड़ेंगे तो उंगली मुड़ने से जो सिग्नल में वेरिएंस जनरेट होगी उसको हम रीड करते हुए फॉर एग्जांपल कोई सर्वो मोटर चला सकते हैं जो कि फिर जैसे हम अपना हाथ मूव करेंगे, अपनी उंगलियाँ मूव करेंगे, वैसे वैसे रोबोटिक आर्म की भी जो उंगली है वो मूव होगी। या ये जो हमारा दूसरा सेंसर है, ये एक फ़ोटो रजिस्टर है या लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है। ये एक ऐसे मटेरियल का बना है कि जब इसमें हम लाइट शाइन करते हैं तो लाइट की वजह से इसकी जो रेजिस्टेंस है वो बदलती है और चेंज इन रेजिस्टेंस की वजह से जो इसका आउटपुट सिग्नल बदलता है, उस सिग्नल को हम यूज़ करते हुए प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, जैसे let's say smart street light कि जब इसमें लाइट पड़ेगी यानी सनशाइन होगी तब जो इससे कनेक्टेड बल्ब होगा वो नहीं जलेगा, पर जैसे जैसे सनलाइट कम होगी सिग्नल बदलेगा और उसको यूज़ करते हुए हम एक लाइट जला सकते हैं, तो हमारी जो स्ट्रीट लाइट होगी वो स्मार्ट स्ट्रीट लाइट होगी। या ये जो सेंसर है ये फोर्स सेंसर है। ये एक ऐसे मटेरियल का बना है कि जब इस पर फोर्स बदलता है तो फोर्स बदलने की वजह से इसमें इसका रेजिस्टेंस बदलता है और बदलते हुए रेजिस्टेंस की वजह से जो सिग्नल बदलता है उसको रीड करते हुए हम कोई और कंपोनेंट को मैनिपुलेट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल हम प्रेशर सेंसिटिव अलार्म बना सकते हैं कि ये दरवाजे के बाहर है और जब इस पर कोई पैर रखेगा तो अलार्म जो है वो बज जाएगा। ये जो सेंसर है ये अल्ट्रासोनिक सेंसर है। ये एक साउंड की बीम फेंकता है। अगर सामने कुछ नहीं होता तो वो साउंड की बीम वापस रिफ्लेक्ट नहीं होती, पर अगर सामने कोई ऑब्स्टिकल होता है तो वो बीम रिफ्लेक्ट होती है और जो इसका रिसीवर है वो ये जो बाउंस्ड बैक सिग्नल है उसको रिसीव करता है। और हम इसको यूज़ करते हुए for example obstacle avoiding vehicles बना सकते हैं जो कि ऑटोमेटिकली अगर सामने ऑब्स्टिकल होगा तो वो रिवर्स कर कर जाएंगी या लेफ़्ट या राइट मुड़ जाएंगी। और ये एक पीआईआर सेंसर है, पैसिव इंफ्रारेड सेंसर।
इस, ये थर्मल हीट नापता है। तो अगर इसकी फील्ड में कोई ऑब्जेक्ट आता है तो हर ऑब्जेक्ट जो है वो हीट जनरेट करता है। तो ऑब्जेक्ट के आने की वजह से फील्ड में इसकी जो फील्ड है उसमें हीट जो है वो बदलती है, एक पार्ट में बदलती है, दूसरे पार्ट में नहीं बदलती है। और इस डिफरेंस को नापते हुए ये एक सिग्नल जनरेट करता है और अगेन हम उस सिग्नल को यूज़ करते हुए फॉर एग्जांपल सिक्योरिटी अलार्म बना सकते हैं कि कोई आएगा तो अलार्म बज जाएगा। ये जो हमारे तीन तरीके के जो सेंसर्स हैं ये analog sensors कहलाते हैं और ये जो दो हमारे सेंसर्स हैं ये digital sensors कहलाते हैं। और इसी तरीके से बहुत सारे किस्म के सेंसर्स हैं, पर इसेंशली कुछ सेंसर्स हैं जो analog सिग्नल आउटपुट करते हैं और कुछ सेंसर्स हैं जो डिजिटल सिग्नल्स आउटपुट करते हैं। तो इनमें फ़र्क क्या है कि जो analog sensors हैं उनका जो सिग्नल होता है उसकी जो वोल्टेज चेंज है वो कंटिन्यूअस होता है। फॉर एग्जांपल फ्लेक्स सेंसर जैसे जैसे मुड़ेगा, जो चेंज इन रेजिस्टेंस की वजह से जो वोल्टेज चेंज होगी वो 0.1, 0.2, 1, 2, 3, 4, 5 इस तरीके से कंटिन्यूअस सिग्नल जो है वो आउटपुट करेगी। वेयर एज डिजिटल सिग्नल जो है वो डिस्क्रीट सिग्नल है, या तो वो अगर मान लो कि वोल्टेज की रेंज ज़ीरो वोल्ट से फाइव वोल्ट है तो वो या तो ज़ीरो वोल्ट पे होगी या फाइव वोल्ट पे होगी, या ज़ीरो वोल्ट पे होगी या फाइव वोल्ट पे होगी। यानी कि ये जो सिग्नल है ये दो डिस्क्रीट स्टेट्स में ही हो सकता है, ज़ीरो वोल्ट या फाइव वोल्ट, या ऑन और ऑफ, या इसको हम कहते हैं कि ये हाई है और ये लो है। इलेक्ट्रॉनिक्स में प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए जब हम सेंसर्स को यूज़ करते हैं तो हम हम ऑफ कोर्स इस एलडीआर को डायरेक्टली अटैच कर सकते हैं और आ, कोई एलईडी या कोई और अलार्म को उससे मैनिपुलेट कर सकते हैं। पर अगर हम उसमें ज़्यादा फाइन कंट्रोल चाहते हैं और हम ज़्यादा फाइनर डिसीजन मेकिंग चाहते हैं, डिसीजन मेकिंग यानी कि जैसे if then, कि if the flex sensor is bent this much do something, if the flex sensor is bent more then do something, तो अगर हम इस तरीके की फाइनर कंट्रोल चाहते हैं तो हमारे को आर्डुइनो, माइक्रोबिट, रास्पबेरी पाई इस तरीके के बोर्ड्स को यूज़ करना पड़ता है। जब हम इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो ये समझना ज़रूरी होता है कि जो हमारे पास कंपोनेंट है वो डिजिटल सिग्नल देता है कि वो analog सिग्नल देता है। आर्डुइनो जैसे बोर्ड में हमारे पास इस तरफ ये जो पांच पिन्स हैं ये analog इनपुट पिन्स हैं, यानी कि अगर हम कोई सेंसर या कोई और कंपोनेंट यूज़ कर रहे हैं जो कि analog सिग्नल देता है तो उस कंपोनेंट को हम इन पांच पिन्स में ही ऐड कर सकते हैं।
और इस तरफ जो पिन्स हैं ये डिजिटल पिन्स हैं और ये G P I O pins हैं। जी पी I O का मतलब है general purpose input output. इन पिन्स में हम कंप्यूटर प्रोग्राम के थ्रू डिफाइन कर सकते हैं कि वो जो पिन है वो उस वक्त इनपुट मोड में काम कर रही है या आउटपुट मोड में काम कर रही है। वेराज इन पांच पिन्स में हम केवल एनालॉग सिग्नल इनपुट ही कर सकते हैं। ये जो इधर पिन्स हैं ये पावर सप्लाई की पिन्स हैं, तो इनमें मोस्ट फ्रीक्वेंटली यूज्ड पिन्स जो हैं वो 5 वोल्ट की पिन है या 3 वोल्ट की पिन है और ग्राउंड की पिन्स हैं। इधर जो ये डिजिटल पिन्स हैं उनमें से कुछ पिन्स जो हैं उनके आगे ये टिल्डा का साइन बना हुआ है। तो pin number three, five, six, nine, ten, eleven इनमें ये टिल्डा का साइन बना है और ये टिल्डा के साइन का मतलब है कि ये पी डब्ल्यू एम पिन्स हैं। पी डब्ल्यू एम होता है pulse width modulation. P W M क्या होता है ये तो हम एक फ्यूचर वीडियो में समझेंगे, पर इस वक्त केवल इतना हमें समझ लेना चाहिए कि अगर हम चाहते हैं कि हमारी जो आउटपुट सिग्नल है आर्डुइनो से आउटपुट सिग्नल अगर हम एनालॉग चाहते हैं तो हम ये P W M pins use करते हैं। और हमारे को एनालॉग सिग्नल आउटपुट क्यों चाहिए? क्योंकि कई बार मान लो हमारे को कोई एलईडी को डिम करना है या हमारे को मोटर की स्पीड को कंट्रोल करना है, तो अगर हम उसको डिजिटल आउटपुट देंगे तो वो केवल हाई या लो होगी, यानी कि वो या तो ज़ीरो वोल्ट होगी या फाइव वोल्ट होगी। तो रेगुलर डिजिटल पिन्स में हम केवल दो ही स्टेट ले सकते हैं, या तो जो आउटपुट है वो ऑन है या ऑफ है। पर अगर मोटर की स्पीड या एलईडी की इंटेंसिटी को हमें कंट्रोल करना है और हम कोई पोटेंशियोमीटर या कोई वेरिएबल रजिस्टर नहीं लगाना चाहते हैं तो हम कोड के थ्रू कर सकते हैं और उस सिचुएशन में हम P W M pins use करते हैं। अगर हम कोई एनालॉग कंपोनेंट हम आर्डुइनो में लगाना चाहते हैं तो हम लगा सकते हैं, क्योंकि वैसे तो जो आर्डुइनो है वो एक डिजिटल डिवाइस है, पर आर्डुइनो में एक built in analog to digital converter लगा है, एडीसी। तो जब हम कोई एनालॉग सिग्नल उसमें इनपुट करते हैं तो जो एडीसी है वो उसको एक डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। और ये जो पी डब्ल्यू एम पिन्स हैं ये इसका ठीक उल्टा करती हैं, ये जो डिजिटल सिग्नल आ रहा होता है उसको एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट कर देती हैं। अगर हम आर्डुइनो में कोई एनालॉग कंपोनेंट लगाना चाहते हैं, कोई एनालॉग सेंसर फॉर एग्जांपल लगाना चाहते हैं, तो हमारे को एक वोल्टेज डिवाइडर क्रिएट करना पड़ता है। तो वोल्टेज डिवाइडर क्या होता है ये भी हम एक आने वाले वीडियो में समझेंगे, पर इसेंशियली हमारे को जो भी हम एनालॉग सिग्नल जनरेटिंग कंपोनेंट है उसके साथ एक रजिस्टर को सीरीज़ में अटैच करना पड़ता है, और फिर जो हमें बिटवीन द टू कंपोनेंट्स जो हमें वोल्टेज आउट मिलती है वो हम इन पिन्स में लगाते हैं।
तो समझने की मेन बात यह है कि इवन दो जो आर्डुइनो है वो एक डिजिटल डिवाइस है, आर्डुइनो में हम एनालॉग इनपुट भी दे सकते हैं और पी डब्ल्यू एम पिन्स के साथ हम एनालॉग आउटपुट भी जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम पी I R sensor, जो कि एक डिजिटल सेंसर है, उसको आर्डुइनो से कैसे कनेक्ट करते हैं ये समझेंगे और फिर हम एक मोशन सेंसिंग अलार्म बनाएंगे। Kalateet Kaushal dot I N website पर जितने मेरे वीडियोस हैं स्क्रैच पर, इलेक्ट्रॉनिक्स पर, माइक्रोबिट पर या सुपर लर्नर कैसे बने और जितने टॉपिक्स हैं, इन सभी के जो मेरे वीडियोस हैं मैं इनको फ्री ऑनलाइन कोर्सेज में कन्वर्ट कर रहा हूँ। तो जैसे आप अगर ये स्कूल लेवल इलेक्ट्रॉनिक्स के कोर्स पे जाएंगे तो यहाँ पर वीडियोस हैं, यहाँ पर एम्बेडेड सिमुलेशंस हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स और सर्किट्स पे इंट्रोडक्शन, वोल्टेज क्या है, आर्डुइनो पे टिंकर कैड, रोबोटिक्स से इंट्रोडक्शन, ये सारे वीडियोस एक फ्री ऑनलाइन कोर्स की तरह आपको मिल जाएंगे। एंड आई होप आपको इस फॉर्मेट में सीखने में सहूलियत होगी।